Hello friends, welcome to your channel learn invest and earn. मैं हूं आपका दोस्त अमित और आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कुछ स्टॉक्स जो हमें लगता है कल एक अच्छा मूवमेंट दिखाकर प्रॉफिट कमाने का मौका दे सकते हैं। आगे चल के देखते हैं कौन से हैं वो स्टॉक्स और चार्ट्स पर वो किस तरह दिख रहे हैं जहां पर हमें एक मोमेंटम मिलने की अपेक्षा है। पहले हम स्टार्ट करेंगे निफ्टी से। जैसे कि हमने कल निफ्टी के बारे में डिस्कस किया था, मैंने कल ही कहा था कि ये जो दो बीस लाख करोड़ का पैकेज आया हुआ है, इससे निफ्टी कल के सेशन में तो गैप अप ओपन हो गया, लेकिन गैप अप ओपन होने के बाद देखिए निफ्टी सस्टेन नहीं कर पाया और वहां से निफ्टी ने पूरा दिन कल के दिन डाउनवर्ड्स दिखाया हुआ है। मतलब पूरी मुनाफा वसूली हुई है और उस लेवल के आसपास खुला था निफ्टी जहां पर प्रीवियस रेजिस्टेंस था। तो देखिए कल के वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि देखिए यहाँ पर ये खुल रहा है, इस लेवल के सॉरी इस लेवल के आसपास निफ्टी खुला था और यही इसका इस कैंडल का टॉप है। तो एग्जैक्टली यहाँ से खुलते सीधा स्टॉक नीचे से चला गया है और नीचे आते हुए इसने यहाँ पे क्लोजिंग दी है। मैंने कल ही कहा था कि अगर निफ्टी को स्ट्रांग होता होना होता, अगर मार्केट को ये पसंद आता पैकेज जो है, तो मार्केट यहां से नीचे ना आता, बल्कि यहां से खुल के मार्केट ऊपर जाता, या तो फिर मार्केट यहां कहीं आसपास खुल के यहां से रैली देता। गैप अप जब ओपन होता है, स्पेशली ऐसे बड़े इवेंट्स के बाद, और अगर वो सस्टेन नहीं कर पाता है, इसका मतलब वो बस एक रिएक्शन है, लेकिन मार्केट ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया है। अगर मार्केट को एक्सेप्ट करना रहता तो इतना बड़ा गैप अप ना होता, होता तो डेढ़ दो सौ पॉइंट का गैप अप होता और वहां से निफ्टी वापस फिर सौ डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर चलता। लेकिन यहाँ पे क्या हो गया, इस दिन का जो क्लोजिंग था वो था करीबन nine one nine six, ninety two hundred पकड़ लीजिए आप। और यहाँ पर मार्केट खुला कहाँ, देखिए ओपनिंग का है nine one nine five eight four, मतलब तीन सौ चौरासी point, three ninety four, approximately four hundred point Nifty अगर गैप अप ओपन हो रहा है तो फोर हंड्रेड पॉइंट निफ्टी के लिए बहुत बड़ा होता है। यहाँ अगर निफ्टी सौ डेढ़ सौ पॉइंट ओपन ऊपर होकर अगर ऊपर भागता तो उसमें ज्यादा स्ट्रेंथ नजर आती, फिर उस केस में निफ्टी आज नीचे ना रहता, उस केस में निफ्टी इस हाई को क्रॉस करके अपने इस कैंडल के हाई को टेस्ट करता। अब जैसे कि हमने कल इस पे एनालाइज किया था कि अब यहाँ पर जैसे मार्केट को पसंद नहीं आया है तो यहाँ से आज के दिन गिरावट हो सकती है और एग्जैक्टली उसी तरह आज मार्केट ने बिहेव किया है। तो इस एनालिसिस को हम लोगों ने प्री जज कर लिया था, हमें पहले से थोड़ा सा अंदाजा आ गया था जिस जो आपको भी आ सकता है, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, थोड़ा एनालिसिस करना पड़ेगा। जैसे कि हमारे चैनल का नाम है learn invest and earn, पहले आप लर्न कीजिए, पहले आप सीखिए, चीजों को समझिए, फिर आप इन्वेस्ट कीजिए और फिर उसमें से आप कमाइए। ओके, तो ये था निफ्टी के ऊपर। अब हम देखते हैं स्टॉक्स जिसमें हमें लगता है कल एक अच्छा मोमेंटम बन सकता है।
पहला स्टॉक जो मैंने शॉर्टलिस्ट किया है कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए, ये है जी लिमिटेड। जी में अगर आप देखिए तो मार्केट आज इतना नीचे आया है तब भी जी ने अपना मोमेंटम कायम रखा हुआ है और जी ने अपने आप को ऑलमोस्ट डे के हाई के आसपास जाके क्लोज करने की कोशिश की है। ये इसका प्रीवियस हाई है, देखिए यहाँ पर मैंने एक रेजिस्टेंस बनाया हुआ है, इस रेजिस्टेंस के आसपास ये आया है। अब ये इस रेजिस्टेंस के आसपास आ रहा है। यहाँ पर अगर कल के सेशन में थोड़ा सा भी अगर सेंटिमेंट अच्छा होता है मार्केट का और अगर ये रेजिस्टेंस के ऊपर आराम से क्रॉस करता है, गैप अप नहीं बोल रहा हूं मैं, अगर आराम से क्रॉस करेगा तो फिर हम इसमें बाय का ट्रेड लेंगे और फिर इसमें मैं ऊपर के लेवल्स आते हुए देख सकता हूं। एग्जैक्ट लेवल्स क्या होंगे एंट्री के, टारगेट स्टॉप लॉस क्या होगा, ये मैं आपको Telegram चैनल पे दे दूंगा। अगर आप Telegram चैनल से नहीं जुड़े हैं हमारे साथ अभी तक तो फटाफट Telegram चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि वहां पर हम लोग बहुत से ट्रेड्स शेयर करते हैं ड्यूरिंग द मार्केट आवर्स। बहुत बार होता है कि हम लोगों ने यहाँ कोई ट्रेड बताया और वहां पर गैप अप या गैप डाउन हो गया तो उसकी वजह से आप लोगों को ट्रेड करने का मौका नहीं मिलता है। कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग आपको कुछ ऐसे ट्रेड्स बताएंगे जो हमें ड्यूरिंग द मार्केट आवर्स लग रहा है जहां पर आपका प्रॉफिट बन सकता है। 100% मार्केट में कोई गारंटी नहीं देता है, सब लोग अपना बेस्ट ट्राई करते हैं। कभी-कभी आपको स्टॉप लॉस भी हिट हो सकता है या कभी-कभी आपका बहुत अच्छा मुनाफा भी हो सकता है। तो जी एक हमारा पहला स्टॉक है। दूसरा स्टॉक जो हमने शॉर्टलिस्ट किया है कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए, ये है सन फार्मा। देखिए सन फार्मा बहुत ही अच्छे लेवल के आसपास आ गया है और यहाँ पर सन फार्मा अपने आप को 450, 445 के आसपास होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। आज का भी अगर आप लो देखोगे तो 448 का लो है। ये काफी क्रूशियल लेवल है सन फार्मा के लिए। यहाँ पर स्टॉक ने कई बार अपने आप को होल्ड करने की कोशिश की है। अगर यहाँ से स्टॉक टूटता है नीचे की तरफ, 445 के नीचे स्टॉक आता है, तो फिर मैं इसमें एक सेल पोजीशन लूंगा, क्योंकि मुझे लगता है कि फिर यहाँ से स्टॉक आपको एक फटाफट करके 10-15 पॉइंट तो बहुत जल्दी दे देगा यहाँ से स्टॉक आपको। तो 445 के नीचे आएगा तो ही आपको सेल करना है, वरना अगर मार्केट कल थोड़ा पॉजिटिव रहता है तो हम इसमें बाय का ट्रेड लेके चलेंगे। लेकिन लेवल्स क्या रहेंगे, जैसे कि मैंने कहा मैं अपने Telegram चैनल पे शेयर कर दूंगा। जो तीसरा स्टॉक हमने शॉर्टलिस्ट किया है ये है आरईसी। देखिए आरईसी में ये एक जोन बनाया हुआ था मैंने पहले, जिन्होंने जो मेरे वीडियो रेगुलर फॉलो करते हैं उन्होंने शायद से ये चार्ट देखा होगा। और ये जोन के आसपास देखिए कल के ट्रेडिंग सेशन में इस यहाँ पर आया और जैसे कि मैंने कहा जब भी कोई जोन बनता है तो वो जोन एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस या स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह एक्ट करता है। अब यहाँ पर क्या है कि आज के ट्रेडिंग सेशन में ये खुल तो गया, ऊपर भागने की कोशिश की, लेकिन यही जोन का जो टॉप है यहाँ पर इसने अपने आप को रजिस्ट किया और स्टॉक नीचे आ गया। कल के ट्रेडिंग सेशन में ये मेरे लिए एक शॉर्ट का कैंडिडेट रहेगा। अगर ये आज के लोज मतलब 98 के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो मैं इसमें एक शॉर्ट का ट्रेड लेके चलूंगा। फिलहाल बाय के लिए मेरा इसमें कोई इरादा नहीं है, मैं बाय इसमें तभी करूंगा जब ये 106, 107 के ऊपर सस्टेन करके क्लोज करेगा, उसके नेक्स्ट दिन हम लोग सोचेंगे। फिलहाल बाय के लिए नहीं सोचेंगे, इसमें शॉर्ट ही करना है इसको। और मुझे लगता है कि यहाँ से नीचे आ सकता है, लेकिन 98 के नीचे आएगा, सस्टेन करेगा कुछ देर तो ही शॉर्ट करना है। गैप डाउन ओपन होता है, छोड़ देना है स्टॉक को। बहुत सारे स्टॉक्स हैं मार्केट में ट्रेड करने के लिए, जल्दबाजी में स्टॉक में ना कूदिए, पैसा खो देंगे आप, स्टॉप लॉस हिट हो जाएंगे आपके। ओके, जो चार्ट आरईसी का है ऑलमोस्ट सिमिलर चार्ट फॉर्म हो रहा है पीएफसी पर, पीएफसी के ऊपर भी, लेकिन हम उसमें नहीं लेंगे क्योंकि हमें आरईसी ज़्यादा बेटर लग रहा है एज कंपेयर टू चार्ट। अब चौथा स्टॉक जो हमने शॉर्टलिस्ट किया है कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए, ये है कॉनकॉर। कॉनकॉर में देखिए आप डबल टॉप पैटर्न यहाँ पर बन रहा है और स्टॉक यहाँ से आने के बाद आज इसने एक कैंडल बनाई है और ऊपर सस्टेन नहीं कर पाया है, इसने रेजिस्टेंस लिया है और स्टॉक नीचे आ गया है। इसमें भी हम लोग कल के ट्रेडिंग सेशन में शॉर्ट करके चलेंगे, सेल करके चलेंगे, सेल करके पैसा कमाने के लिए ट्राई करेंगे। बाय नहीं करना है इस स्टॉक को क्योंकि हमें लगता है मार्केट थोड़ा सा वीक रहेगा और जब वीक रहेगा तो जो पीएसयू स्टॉक्स हैं, जो गवर्नमेंट स्टॉक्स हैं, इनके ऊपर काफ़ी प्रेशर आएगा क्योंकि जो ये पैसा लगा रहे हैं, जो गवर्नमेंट पैसा दे रही है, इसका कहीं ना कहीं पीएसयू सेक्टर पर भी बहुत बड़ा इंपैक्ट होगा, नेगेटिव इंपैक्ट हो सकता है। तो इसीलिए फिलहाल के लिए पीएसयू सेक्टर से हम लोग थोड़ा दूर रहेंगे। अगर बाउंस आता है तो स्टॉक को शॉर्ट करेंगे, सेल करेंगे ऊपरी लेवल्स पर, जिससे कि अच्छा मुनाफा बनने की एक अच्छी सी आपको अपॉर्चुनिटी मिल सके। अब हम देखते हैं कुछ स्टॉक्स हमने आज रिकमेंड किए थे। मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा कि जो लोग हमारे Telegram चैनल से जुड़े हैं, जैसे कि मैंने कहा कि ज़रूरी नहीं है कि हर ट्रेड आप दो और हर ट्रेड में आपको अच्छा मुनाफा हो जाए। आज कुछ स्टॉक्स थे जिसमें हम लोगों का स्टॉप लॉस हिट हुआ, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप ये भी तो देखिए कि हमने कुछ ऐसे स्टॉक्स भी बताए हैं जिसमें आपको बम्पर मुनाफा हुआ है। एक आज ट्रेड मैंने दिया था मिड ऑफ द डे में, करीबन साढ़े बारह एक बजे के बाद, डेढ़ बजे के बाद, जिसमें मैंने कहा था हीरो मोटोकॉर्प को आपको बाय करना है। और हीरो मोटोकॉर्प को बाय करने की मुझे लगता है कि थर्टी सेकंड्स या फोर्टी सेकंड्स बाद स्टॉक करीबन सात आठ रुपए नीचे आ गया था। हालांकि हमारा स्टॉप लॉस हमारे स्टॉप लॉस के करीब आया था, लेकिन हमारा स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ था उस टाइम पर। और मुझे कई लोगों ने इंडिविजुअली पिंक किया कहते हुए कि सर जी आपके स्टॉक को बताते ही उसमें तुरंत लॉस होने चालू हो गया है। देखिए, सबसे पहली चीज स्टॉप लॉस मैंने बताया हुआ है, जो सबसे थंब रूल है मार्केट में ट्रेडिंग करने का। अगर आप ब्लाइंड खेलते हो तो आप गैम्बलिंग कर रहे हो, आप स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग नहीं कर रहे हो। आपको आपके एनालिसिस पे कॉन्फिडेंस नहीं है, अगर आपको ये आइडिया नहीं है कि स्टॉक कहाँ पे जाएगा, मुझे स्टॉप लॉस कहाँ रखना है। तो सबसे पहली बात कि स्टॉप लॉस अगर हमने दिया है तो आप स्टॉप लॉस को स्ट्रिक्टली फॉलो करो। अगर हिट हो रहा है तो होने दो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसी तरह अगर टारगेट भी हिट हो रहा है तो टारगेट को हिट होने दो और वहां से पोजीशन बुक करो। अच्छा, हमारा स्टॉप लॉस तो हिट नहीं हुआ, लेकिन हीरो मोटोकॉर्प पे हमारे टारगेट वन टारगेट टू बहुत ही स्पीड से हिट हुए हैं और बहुत ही कुछ मिनटों में ही वो स्टॉक ऐसा भागा है रिवर्स में कि उसने सारे हमारे टारगेट्स अचीव कर लिए हैं। तो आप थोड़ा सा कॉन्फिडेंस दिखाइए। अगर आपको कॉन्फिडेंस है हमारे एनालिसिस पर, अगर आपको लगता है कि हम जो ट्रेड्स बताते हैं वो अच्छे ट्रेड्स हैं, तो आपको ट्रस्ट करना चाहिए। मैं हर बार यही कहता हूं कि ज़रूरी नहीं है कि हर ट्रेड आपका सक्सेसफुल हो, लेकिन जो ट्रेड आपको मिलेगा वो आपको बम्पर प्रॉफिट देके जाएगा। श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस मैंने आपको कल बताया था, मैं आपको चार्ट दिखाना चाहूंगा यहाँ पर। श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस देखिए, हमने कहा था कि हम इसको यहाँ पे सेल करेंगे 665 के नीचे। देखिए मैंने आज एंड ऑफ द डे तक इसको होल्ड किया है। मैंने आज मैसेज डाला हुआ है तीन बज के बीस मिनट में मैं स्क्वायर ऑफ कर रहा हूँ पोजीशन को 648 के सिक्स फोर्टी सिक्स के लेवल पे मैंने स्क्वायर ऑफ किया है, 642 का लो किया है इसने।
देखिए आप कितना ह्यूज रैली मिला है आपको इसमें। यही नहीं, इसके अलावा हम लोगों ने कल और भी स्टॉक्स रिकमेंड किए थे, उसमें भी हमें काफी अच्छा मुनाफा हुआ है। तो जरूरी नहीं है कि आ, हर बार हम लोग जो बताए उसमें एकदम up to the mark pin point एकदम वही उसी उसी तरह परफॉर्मेंस हो। हो सकता है कि आपको एक अच्छी खासी रैली मिल जाए किसी स्टॉक में, हो सकता है कभी कभी आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाए। जैसे फॉर एग्जांपल बजाज फाइनेंस बताया था हमने, बहुत अच्छी रैली हुई। बजाज फिनसर्व मैं एक्चुअली डालने से पहले ही बजाज फिनसर्व भाग चुका था, लेकिन मैंने बजाज फिनसर्व में भी ट्रेड किया था बजाज फाइनेंस के साथ साथ, तो अच्छा खासा मुनाफा हुआ हमें वहां आज। और आज का दिन काफी अच्छा था, मार्केट भले डाउन ट्रेंड में था लेकिन कुछ स्टॉक काफी स्ट्रांग लग रहे थे, वहां पे हमने अच्छा प्रॉफिट कमाया, और कुछ स्टॉक जो पहले से वीक लग रहे थे वहां पर हमें अच्छा आज शॉर्ट करके पैसा कमाने का मौका मिला। अब मैं एक चीज कहना चाहूंगा, इन्फोसिस भी मैंने आज बहुत एडवांस में कह दिया था कि अगर वो लेवल्स को ब्रेक करता है, मैंने लेवल्स भी Telegram चैनल पे दिए थे, अगर वो लेवल्स को ब्रेक करता है तो हम मैं उसमें शॉर्ट पोजीशन लूंगा। और देखिए आप उस लेवल ब्रेक करने के बाद कितने जोर से स्टॉक नीचे आया है। अगर आप हमारे Telegram चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ सकते हैं, इसलिए मैं कहता हूं कि Telegram चैनल पर रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। कम ट्रेड करेंगे लेकिन प्रॉफिटेबल ट्रेड करेंगे, थोड़ा पैसा कमाएंगे चलेगा, लेकिन ज्यादा पैसा गवाएंगे नहीं। ये मेरा मेन उद्देश्य है, ये मेरा मेन मोटो है। ओके फ्रेंड्स, तो श्रीराम ट्रांसपोर्ट में मैं एक अपडेट देना चाहूंगा। जिन लोगों ने अभी तक अपना शॉर्ट अनवाइंड नहीं किया है, कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं, अगर कल के ट्रेडिंग सेशन में ये 645 के नीचे जाता है तो आप आराम से उसको होल्ड कीजिए। ये 620 और 600 के लेवल्स भी आने में देर नहीं लगाएगा। लेकिन अब आपका स्टॉप लॉस जो है, मैंने कहा था 665 पर आपको सेल करना है, 670 का स्टॉप लॉस लगाना है। अब आप इतना याद रख लीजिए कि आपका स्टॉप लॉस जो है वो 652 के ऊपर नहीं होना चाहिए। 652 के अगर स्टॉक ऊपर निकल रहा है तो आप तुरंत अपना प्रॉफिट बुक कर लीजिए, 13 पॉइंट का प्रॉफिट भी कम नहीं है। ओके फ्रेंड्स, सो ये थे हमारे वो स्टॉक्स जो हमें लगता है कल एक अच्छा मोमेंटम दिखा सकते हैं, प्रॉफिट कमाने का एक अच्छा मौका बन सकता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक बटन पे क्लिक करना ना भूलिए, उससे हमें मोटिवेशन मिलता है। और अगर कोई भी आपको कमेंट है, कोई भी आपकी शिकायत है, सुझाव है, तो कमेंट सेक्शन में जाके आप कमेंट दे सकते हैं, जिस पर हम लोग अमल करेंगे। Thanks for watching the video. Keep learning, keep investing and keep earning.